मैं सुनीता केश्रिवाल अर्विंद केश्रिवाल जी की धरमपत्न आपके केश्रिवाल जी ने तो साथियों इसी मुद्धे पर बात करेंगे जो सुनीता भावी ने एक बार एक डमी मुख मंत्री बन कर डिल्ली के दो करोण लोगों को संबोधित किया है अलो नमस्कार सस्रिया काल अलेकुम कैसे हैं जनाब तो आज एक बार पुने बात करेंगे जो हमारी सुनीता भावी ने एक बार पुने देश के नहीं दिल्ली के दो करोण लोगों को संबोधित किया है और उनको किद्रिवाल साहब का परिवार बताया है तो ये तो आप लोगों को पहले ही पता है कि आप पार्टी में कोई भी ऐसा नेता नहीं है संजे सिंग जेल से छूटने के बाद भी फाउंडिंग मेंबर आफ आप जो मुख मंत्री की कुर्सी पर बैट कर पीछे दो राश्टे द्वज लगा कर अम्बेदकर जी की फोटो लगा कर और शहीद भगस सिंग साहब की फोटो लगा कर देश को दिल्ली की जनता को संबोदित करे ये अधिकार सिर्फ और सिर्फ मैडम चीफ मिनिस्टर प्रॉक्सी चीफ मिनिस्टर सुनीता केजरिवाल जी के पास है यार मेरी एडवाइस को ये लोग सीरिसली ले गए यार मुझसे जब डिवेट में ये पूछा गया था कि ये बताईए रिजवान साहब जब वो जेल में हैं तो वो दो हजार चौबिस से पहले पर चार कैसे करेंगे लोग सबाचुनाओं से पहले तो मैंने कहा था भाईया अगर मैं तुम्हारा मीडिया एडवाइजर होता दिल्ली की फिल्म सिटी नोईडा तुमको किसी भी स्टूडियो ले जाता जेल का एक सेड़ बनाता सरलाखे तुमसे कहता पकड़ के खड़े हो ये और देश की और दिल्ली और पंजाब की जनता आपको संबोदित करिये और चुनाओं में तुमारे वो ही वीडियो में नुकर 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 एलिडी ट्रक पर छोते हाती पर चलाता तो ये मैंने राय दी थी मुझे नहीं पता था ये उस राय को सीरिस्ट्री ले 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 और केजरीवाल साब के सलाखो के पीछे पोश्टर बन जाएंगे चलो भाईया कोई बात नहीं सलाखों के पीछे पोश्टर बन गए चलो कोई बात नहीं यार वीर भगस सिंग मतलब मतलब क्या बोलो उस करेक्टर के बारे में उस सक्षियत के बारे में उस इंसान के बारे में उस भारत माता के सपूत के बारे में और क्या बोलो अम्बेतकर साब जी के बारे में पहले तो आप ने अपना डिये ने उनसे जोड लिया चलो भाई जनता ने बरदाश कर लिया अब उसके बाद बीच में आप सलाखों के और इनसे भी बड़े योदा इनसे भी बड़े देशबग बनकर बीच में आप लटक गए अरे भाई तुम्हें अगर लटकने का शौक था मेरी कुछ-कुछ एडवाईज माननी थी सिंप्रती कार्ट खेलना था खेलो कोई प्रॉब्लम नहीं है तो राजनीती है मैं तो बहुत ही नूटल कमेंटेटर हूँ तो इतना कर लेते कि अम्बेदकर साहब की और भगस सिंग साहब की फोटो जरा सी चार इंच उपर कर लेते आठ इंच उपर कर लेते फ्रेम तो तब भी बनता ना टेबिल पर जो कागज रखे रहते हैं कमबका समझ में नहीं आता इन कागजों में क्या लिखा है फ्रेम हलका सा उपर कर लेते तो सुनीता भाबी भी आ जाती उपर सलाखों के पीछे केजरिवार अंकल भी आ जाते और भगस सिंग साहब और अम्बेदकर साहब भी आ जाते ये नीचे टेविल और टेविल पर रखे कागज क्या दिखाने सुनीता भाबी को जरूरी है जब पढ़ना सामने टेली प्रॉम्टर देखी के हैं यार एक बात बताओ इनके मीडिया सेल में इतनी कॉमेंसेज नहीं है कि सामने जब कागज रखे हैं और आप ये बोल रहे हो कि केजरी वाल जी का जेल से आपके लिए एक साथियों संदेश आया है ये आप टेली प्रॉम्टर में देख के बोल दो अगर आप एक लाइन भी बिना टेली प्रॉम्टर के नहीं बोल सकते कोई बात नहीं बोल दो लेकिन जो संदेश आया है वो तो नीचे कागजों की तरफ देख के पड़ा पता दो और फिर बीच बीच में उपर देखते रहो संदेश तो तुमारे इसाब से कागज में लिखके आया है ना तबी तो सामने तुम आठ एफ और साइस कागज रखके बैटे हो पर भू या जो संदेश आया है वो भी तुमने सामने टेली प्रॉम्टर पर लगा दिया मतलब कितनी बेसिक गलतिया है और ये मैं बार बार कहता हूँ कि यार मैं पहले कुछ और समस्ता था थोड़ी से मुझे से गलती हुई है यार राहुल गांदी या प्रिंका आप कुछ भी बोल लो उनसे कहीं जादा नोटंकी बाज यार आपके लोग है और कहीं जादा नोटंकी बाज कि इजरीवाल साब का परिवार है मुझे तो डल लग रहा है इस कुरसी पर उनके चार दिन बाद बच्चे आकर दिल्दी की जनता को संभोधित ना करने लगे हम देख भी लेते हैं कि टेली प्रॉम्टर पे जो आधेश लिखा हुआ है कि इजरीवाल साब का उसमें लिखा क्या है मेरा बस यही कहने का मतलब है यह छोटी छोटी चीज़े हैं जो ड्रामे बाज लोगों को नोटन की बाज लोगों को बहरूपिय टाइप लोगों को नोट करके रखनी चाहिए जब वो जैसी उन्होंने बोला जेर से संदेश भेजा है उनको नीचे एफोर साइस कागजों की तरह देखना चाहिए था और वो संदेश आप पढ़के जनता को सुना देते अब इस संदेश भी जब टेली प्रॉम्टर में हैं तो नीचे कागज काहे रखे हैं सबसे बढ़ाई स्कैम तो यह है एफोर साइस पेपर स्कैम आगे चलो मेरे किसी दिल्ली वासी को किसी तरहें की तकलीफ नहीं होनी चाहिए हर विधायक इलाके का रोस दौरा करें और लोगों से पूछें कि उन्हें कोई दिक्कत तो नहीं हो रही जिसको जो समस्या हो उसे दूर करें और मैं केवल सरकारी भागों की समस्याओं का समाधान करने की बात नहीं कर रहा हमें लोगों की बाकी समस्याओं का समाधान करने की भी बिल्कुल आपको अगर आप एक पॉलिटिकल पार्टी हैं आप जैसे तो आपको सरकारी समस्याओं का समाधान नहीं करना हैं जैसे अभी आतिशी ने मुक सचिप को चिठी लिखी के यहाँ पानी पचा दीजिए वहाँ पानी पचा दीजिए बड़ी दिक्कते आ रही हैं य ये किसको देते हैं मनरेंद मोदी जी को मतलब हद है जब से ये बंदा जेल में गया है सिर्फ पान्दिल्दी की दिक्कते ही सुनने को मिल रही हैं चाहे वो मौला क्लीनिक में दवाई हो चाहे वो आपके वाटर कंटेनर हो चाहे वो आपका घर गर जल हो हर जगा सिर्फ औ और मैंने तो ये सुना था कि मेरे पास तो कोई विभाग नहीं है, मैं किसी फाइल पर साइन नहीं करता हूँ, और सारा काम मेरा आटो पाइलिट पर लगा हुआ है, अब दिक्कतों में उन्होंने कह दिया है कि विभाग से संबंदित नहीं, इसके अलागा भी आपके बच्चे का कहीं जगडा हो गया है, आपके घर में कोई कलेश है, साज बहु की टेंशन है, आपकी संधन आपको परिशान कर रही है, आपकी पतनी आप से रूट गई है, या आपके पती आप से रूट गए हैं, तो ये समस्या भी दोजार चौबिस से पहले बता और के जरीवाल जो व्यक्तिका समस्या हैं, इन लोगों को भी आपके विदायकों को आदेश हुआ है, आप लोगों को इस चीज को निप्टारा करने के लिए, यानि नौ साल हो गए, तसवा साल शुरू होने वाला है, अगले साल दिल्ली का विदान सभा का च चिजना है, और कैसे कैसे बच्कान आदेश जेल के अंदर से निकल के आ रहे हैं, चाहे वो आतिशी के लिए हो, चाहे वो सारवभारदवाज के लिए हो, और चाहे हमारी भावी जी के लिए, सुनीता भावी के लिए, अब देड़ की तरह आप लोगों को बतातू कि कल ये तैयारी चल लई है कि केजरी वाल साहब को अंदर से एज़ चीफ मिनिस्टर आपरेट करने की इजाज़त मिल जाए और उसके बाद अंदर उन्हें सब सुविधाएं मिल जाएं तो ये तैयारी चल लई है आप लोगों को एक अपडेट दे दूँ कि कोट में क्या से हटाया जाए जो फिर से एक बार पुने हाई कोट ने उसको डिसमिस कर दिया ये बात मैं आप लोगों को पहले बता चुका था कि कॉंस्टिटूशनल इस मुद्बे पर साइलिंट है देखना ये है कि इसका क्या आगे चल कर इसका सिलूशन निकलता है तो साहाब केजरी इवाल साहब की जो दलील आगे दी जाने की तैयारी हो रही है ग्राउंड वर्क हो रहा है ये कहा जा रहा है कि सुबरोतो राय साहरा जब जेल में थे तो उस जेल को प्रिजन में कनवर्ट कर दिया गया था एक पोर्शन को अब जेल क्या है और प्रिजन क्या है जेल में अ पज़ा हो जाती है उस स्टेज में आप दूसरे एरिया में चले जाते हैं दूसरे कंपाउंड में चले जाते हैं जब आपका कन्विक्शन हो जाता है वहां के जो रूल्स होते हैं वो थोड़े से डाइलूटिड होते हैं हलके होते हैं तो एक अपील होने जा रही है जहां त व्यूज्कर जीकि फोटो दे दी जाए मतलब पूरा सीन वहाँ पर create किया जाए वहां से ये दिल्ली चलाएंगे जैसे सुपरोत और राय सहरा चलाते थे सुपरोत और राय सहरा इसमारे चलाते थे क्योंकि जब उनको स्प्रीम कोट ने उनके वाइलेशन में उनको जब सजा हुई थी मॉन्ट्री उसमें तो उन्होंने ये कहा था कि मैं लोगों का पैसा तब लोटा सकता हूँ जब मैं अपने असेट्स बेचूं और मेरे असेट्स के निगोशियेशन मैं खुद ही करना चाहता हूँ मेरे नियॉउर्क में होटल हैं लंडन में होटल हैं कोई भी मेरे असेट्स हैं मैंने ही परचेस किया हैं मैं ही सी-ओ था मुझे ही सारी उसकी इंटिक्रिटीज मालूम हैं और मैं ही उस पे आर्गोमेंट करना चाहता हूँ परचेजर्स से जो की डील फाइनल होगी मेरे थ्रू ही हो सकती है क्योंकि शुरू से मैं इस कंपनी को लेकर चला हूँ और फिर वो पैसा इंवेश्टर्स तक जाएगा तो ये था कुल मिलाकर सुबरोतो राय साहरा के एडवोकेट्स की पिली जो अनुर्बर सुप्रीम कोट ने माल ली तो सुबरोतो राय साहरा के लोयस की ये पिली थी अब एक तरह तुम कहते हो मेरे पास कोई पॉर्टफोलियो नहीं था मैं कहीं साइन नहीं करता था ये नहीं करता था तो तुम्हारे लॉयर्स को ये जिस्टिफाइ करने में अब प्रॉब्लम आएगी तुम्हारी ही बाद गुमा कर अगर मैं वकिल खड़ा रहा होता माने लो केजरी वाल के खिलाब तो मैं कहता लॉडशिप ये तो पंद्रा बार बोल चुके हैं मैं किसी कागस परसाइंड न सकता तो तुम्हें ये सब फैसिलिटीज लेने की वहाँ पर क्या जरूरत है तो ये अब इस चीज़ की तैयारी कर रहा हैं पहले कहते थे हम अंदर रहें बाहर रहें कोई फरक नहीं पड़ता फिर पतनी में भावी जी आके अलग अलग तरहां के पैगाम सुना रही है पर प्रॉब्लम आ रही है फिर फोटो च्छप रही है सललाकों के पीछ अगर यही सब ना टक करना था और राजनीथी में ना टक होते हैं तो तुम्हें ये सब बाते करने की क्या जरूरत थी ऊँचा थूकने की तुमको क्या जरूरत थी बात खते करते एक बहुत टेक्निकल बात बताऊंगा और आप लोग के दिहान एक तरफ लेके जाऊंगा वो दौर था हमारे देश की राजनीती का कि सब आपस में रखते रहते थे तो टॉप पे निता बैठे रहते थे लेकिन एंड में आते आते सब एक दूसरे को बचा देते थे याद है सब एक दूसरे को पक्ष के रिष्टों की दिशाधारा आने वाले वक्त में बदल लई है और बदलनी शुरू हो गई है चाहे आप सुरेंग का केस उठा लें चाहे आप केजरिवार का केस उठा लें मोटा मोटा दो सिटिंग मुकमंतरी बष्टाचार के आरोपों में जेल गए हैं ये भार आती है लोक तंदर का एक निया एक पहलू है जिसकी तरफ मैं आप लोगों की नज़र ले जा रहा हूं फिर अपना वीडियो खतम करूंगा दो हजार चौविस से लेकर दो हजार उन्तिस तक इस देश में अब बहुत जबरदस्त बैटिंग शुरू होने जा रही है जो सं सो पार तिन सो सतर पार के चक्कर में नहीं पढ़ता हूं सेफ खेलता हूं पर सामने ये आ रहा है कि मोदी जी की सरकार फिर से बनने जा रही है आने वाले वक्त में इस देश में बहुत जबरदस्त बैटिंग बर्षटचार को लेकर शुरू है उन्तिस से पहले जो गाज ह ये गांधी परिवार नहरू परिवार पर बषटचार कि किसी ना किसी आरोप को लेकर या कोई आरोप को लेकर इस परिवार पर भी गिरने वाली है जो हम लोग सोसते हैं ना वो अगस्ता की फाइल दब गई वो फाइल दब गई वो फाइल दब गई कोई पूछने वाला दिल मेरा ये कह रहा है कि 24 के बाद जब सरकार बनेगी तो बड़ी अब जबरदस्ट बैटिंग होगी जो एक नया अध्याय शुरू हो गया है कि बेटा भले मुखमंत्री हो उपर उपर सेटिंग दुश्मनी और अंदर अंदर सेटिंग नहीं होगी एक बात मेरी नोट कर ले कि 24 में अगर कमफर्टेबल मिजावर्टी से बीजेपी आ जाती है कमफर्टेबल मैं 290 के उपर मानता हूँ बिलकुल प्रैक्टिकल बात करता हूँ 290 के उपर मैं कमफर्टेबल माल लूँगा दो बार की एंटी इंकमिंसी के बावजूद अगर 290 क्रॉस करती है बीजेपी तो मैं कमफर्टेबल माल लूँगा और बीजेपी अगर कमफर्टेबल आ गई तो आने वाले पास साल में विपक्ष के और कई निताओं के लिक्ट गिनने जा रहा है ये ना सोचिए वो फाइल दब गए ये वो फाइल दब गए ये फाइल कभी दबती है कभी खतम नहीं होती है पुराने मौराने बर्टेबल चार के मामले उटने जा रहा है और विपक्ष के लोग जेल जाते नजर आ रहा है और गांधी परिवार भी मुझे मैं जो भविश देख रहा हूं आने वाले वक्त का ये हवालात की हवा जरूर खाएगा जैहन बंदे मातरम खुदा हाफ़ज़